इस वीडियो के अंदर मैं आपको CSS की column count property के बारे में बताऊंगा कैसे हम इसको use करके अपने web page के अंदर जो हमारे text है उसको अलग-अलग columns में divide करते हैं और काफी अच्छा एक practical होने वाला है ये आगे कुछ बताऊं इससे पहले मैं आपको एक बार image दिखा देता हूँ कि हम क्या बनाने वाले है मैंने यहाँ पर एक book का एक image कि यहाँ पर click किया हुआ English का आपने notice किया होगा almost मैंने तो यह देखा 12th class तक भी जो हमारे English के book होते थे English से मेरा मतलब यह है जो English में लिखा हुआ होता था वो कोई भी subject हो सकता है ठीक है उसके अंदर यह दो अलग-अलग columns बने होता है ठीक है दो अलग-अलग parts में हमारे book को divide किया होता था एक एक chapter को मतलब आप यहां तक पढ़ेंगे उसके बाद आप jump कर जाएंगे यहां पर ठीक है यह तीन parts में भी हो सकता है चार में भी हो सकता है लेकिन at least मैं यह अमीद करता हूँ कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे है at least उन्हें कम से कम दो parts में तो divided देखा ही होगा दो columns में divided अपने book के अंदर contents को देखा ही होगा आज की वीडियो के अंदर हम लोग यही समझने वाले हैं और इसके जितने भी दुनिया भर के properties हैं, values हैं उन सबको हम लोग बहुत ही ज्यादा deep में समझने वाले हैं, ठीक है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर new है तो subscribe करें बेल आइकन को क्लिक करके all notification कौन करें ताक्कि आपको latest videos की notification मिलती रहे और एक बार ज़रूर playlist section में जाके देखें, यहाँ पर already मैंने CSS के लिएक playlist बना रखा है JavaScript, game development, WhatsApp की तरह chat application कैसे बनाना है, Google की तरह website कैसे बनाना है और भी बहुत कुछ है जो आपके काम का है, जो आपको project में बहुत helpful रहेगा सो मैं आगे अपने folder में, यहाँ पर मैंने एक file create कर रहा है, column count name से और इसको मैं अगर open करके आपको check कर रहा हूँ, तो currently इसके अंदर कुछ भी नहीं है dummy text मैंने इसके अंदर copy based कर रहा है, और एक div का border लगा रहा है, ठीक है simply मैंने क्या किया, इसको right click किया, और sublime text editor के अंदर मैं इसको open कर रहा हूँ आपके पास जो text editor हो, आप उसमें काम करें, कोई problem नहीं है currently अगर मैं आपको एक code चेक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैंने लगा रखा है style tag, box one नाम से CSS define किया और div के अंदर उसको मैंने call कर लिया, और इसके अंदर मैंने लिखा रखा है border, 3 pixel, solid, black, ठीक है नीचे अगर मैं बात करूँ तो normal सा एक paragraph है, जो मर्जी paste करें, doesn't matter उसके बाद div close, body close, ठीक है, तो अगर overall code आपको दिखा हूँ, तो कुछ ये code भी तक मैंने किया हुआ है इसके अंदर, ठीक, zoom again से मैं पहले की तरह कर रहा हूँ, और यहाँ पर मैंने इसको save कर दिया अब सबसे पहले तो हम समझते हैं, इसके अंदर हमें क्या-क्या options मिलते हैं, क्या-क्या values मिलते हैं, ठीक है और क्या ये चीज है, column count property, देखिए, by default क्या होता है, जब हम एक div बनाते हैं, तो उसको हम एक particular width assign करते हैं नहीं तो वो पूरे के पूरे page को consume कर लेता है, ठीक है, और उसके अंदर हमारा कुछ dummy content होता है लेकिन मेरी requirement ऐसी नहीं है, मैं चाहता हूँ, थोड़ा बहुत अलग दिखे हैं मेरी website और बहुत सारे web pages पे या website पे आपने ऐसा देखा होगा कि हमारा जो web page है, वो तीन अलग-अलग columns में divided है, ठीक है, अब check कर सकते हो, यह एक column है और बीच में gap है, यह एक दूसरा column है और यह एक तीसरा column है, ठीक है अगर मुझे कुछ ऐसा layout ready करना है, तो मुझे लगाना पड़ेगा column count, अगर हैं बात करता हूँ, यहाँ पर आपसे column count properties के बारे में, तो मैं बहुत ही सारे properties यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि column count, जो कि मैंने आपको just अभी show कर दिया, column gap, column rule, column rule width, column rule style, column rule color, column width, column fill, column span, and column, तो यह बहुत सारे properties हैं, जो हमें मिल जाते हैं, लेकिन इसमें से दो ऐसे properties हैं, जो सही तरीके से काम नहीं करते हैं, क्योंकि column count property जो है, वो CSS 3 के अंदर latest है, ठीक है, और maximum browsers जो हैं, इसके दो अलग-अलग properties को support नहीं करते, अब वो कौन से दो अलग-अलग property है, column fill and column जो है, यह maximum browser इसको support ही नहीं करते हैं, क्योंकि कुछ जादे latest चल रहा है, तो currently यह काम नहीं करता है, in future काम करेगा, तो मैं आपको वीडियो बना के जरूर दिखा दूँगा, ठीक है, और better है, इन दोनों का आप use नहीं करें, अलग-अलग browser पे यह problem create कर सकता है, और हम यही चाहेंगे, जो सब जगा run करें, हम उसी को use करें, अपने website के लिए, ठीक है, तो यहाँ पर हमारे पास बाकी जितने भी बचे वो properties है, मैं आपको बारी-बारी वो सारे करके दिखाऊंगा, अब बात करते हैं, यहाँ पर column gap की, तो वो क्या चीज है, यहाँ पर मैंने एक arrow बना रखा है, आपको highlight करने के लिए, see this, यहाँ पर एक है, और यह है, हमारे पास तीन अलग-अलग column है, और यह जो बीच में space highlighted है, बीच में जो space बचा हुआ है, यह हमारे column के बीच का gap है, by default यह automatic होता है, auto mode पर होता है, हम इसको कम यह जादा कर सकते हैं, अपने according, ठीक है, तो यह कहलाता है, हमारा column gap, next अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर होता है, हमारे पास column rule, अब rule का मतलब होता है, एक line, ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक line लगा करके यह दे देगा, ध्यान दने वाली बात यह है, कि यह हमारा एक border है, जो हमने by default लगा आपके रखा है, और rule आपको सिर्फ और सिर्फ बीच में rule लगा के देगा, ना तो इस left side पर बाहर की तरफ, ना right side पर बाहर की तरफ, ठीक है, अब बात करते हैं, यहाँ पर हम लोग column width की, तो देखिए, यह हमारा particular area जो यह consume कर रहा है, यह कहलाता है हमारा column width, तो इसका भ तो मैं आ गया अपने code में, और यहाँ पर मैंने एक काम किया, सबसे पहले, यहाँ पर आ करके मैंने border अगरा तो already लगा रखा है, जिसकी help से, मेरे पास कुछ ऐसा layout ready हुआ है, ठीक है, सबसे पहला काम तो मैं इसको यह करता हूँ, कि मैं इसको एक particular width assign कर देता हूँ, आप तो छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैंने इसको width दे दिया, lettuce से मैंने इसको width दिया 800 pixels, ठीक है, 800 pixels का मैंने इसको width दे दिया, तो कुछ ऐसा result है मेरे सामने, आपको ध्यान यह देना है कि width change नहीं होगा, यह यहाँ का यहीं पर रहेगा, ठीक है, अब directly आप को दिखाता हूँ, मैं column count लगा करके, तो मैंने यहाँ पर लेखा column count, और इसके बाद मैंने दे दिया 2, अब ध्यान देने वाली बात ही है, minimum 1 तो रहता ही है, तो 1 लगाना, ना लगाना एक ही बात है, कम से कम 2 होना चाहिए, see this, हमारा width इतना ही रहेगा, डेव का, लेकिन दो अलग-अलग parts में divide हो गए, मुझे पूरी उमीद आप better देख पा रहे होगे, mobile users के लिए मुझे इतना zoom करने की जुरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी, ठीक है, तो यह हो गए हमारे पास column count 2 की help से, और zoom कर देता हूँ मैं code को, यहाँ पर कर दिया है मैंने 3, तो इससे क्य होगा, जो मेरा width है वो stable रहेगा यहीं पर लेकिन यह overall हमारा 3 parts में divide हो जाएगा, ठीक है, तो आप इसको बढ़ा सकते हैं, अपने according जितना अच्छा लगे, लेकिन देखिए, cdc बात है, 3 के ऊपर यह कुछ खास लगेगा नहीं, सच बताऊं तो, 4 तो बहुत ही जादा हो उसका gap को बढ़ाया जाए, तो यहाँ पर मैं आ गया, और यहाँ पर मैंने लिखा, column, gap, let us say मैंने इसको दिया, 150 pixels, 150 pixels, और मैंने इसको save किया, save करके refresh किया, तो आप बेटर देख सकते हो, विर्द को कुछ नहीं हुआ, लेकिन इसके बीच में 1.500, 1.500 pixels का gap आ गया, ठीक है अब चाहें तो उसको कम कर सकते, अपने according, obviously वात है, इतना ज़्यादा बना करके, मैं अपने page को खराब तो बिल्कुल नहीं बनाऊंगा, तो मैंने save किया, say this, ये भी बहुत ज़्यादा है, by default जो था, वो तो खेर, बहुत ही ज़्यादा अच्छा था, लेकिन हम अपने according क हम ज़्यादा उसको कर सकते हैं, ठीक है, तो ये रहा हमारा column gap, next है हमारे पास यहाँ पर column rule width, ठीक है, so उसको apply करते हैं, तो मैं यहाँ पर आगया, और यहाँ पर मैंने लिखा column rule, ठीक है, मैंने लगा दिया, यहाँ पर column rule, column rule के अंदर दे दिया, मैंने इसको let us save 5px और save किया, यहाँ पर आके refresh किया, तो आप देख सकते हो कुछ भी नहीं आया, ठीक है, तो इसके लिए हमें थोड़े बहुत changes करने होंगे, जैसे कि column rule width, तो आपको ये लगा देना है, और save कर लेना है, save करके refresh करोगे, तो कुछ भी अभी भी देखने को आपको नहीं मिलेगा, ठोड़े बहुत changes यहाँ पर और होते हैं, जैसे कि column rule और उसके बाद हमें लिखना होता है यहाँ पर style, column rule style, तो इसके अंदर मैंने देदिया मैं इसको solid, चिक है, इसके बाद जो आपको लिखना होता है, वह होता है column rule color, तो मैंने यहाँपे लिखा column rule so color, तो मैंने color दे दिया इसको red और इसको मैंने simply save किया, ठीक है, उसके बाद मैं अपने document पर आके refresh करता हूँ, तो आप देख सकते हो हमारे पास 5 pixels का, एक solid red color का rule आ चुका है, एक line आ चुका है, आपको ज्यादा confusion ना हो, इस चीज़ के लिए मैं एक काम करता हूँ, जो मैंने अपने div का एक border लगा रखा है, उसको मैं 0 pixels कर रहा हूँ, और उसके बाद मैंने इसको save किया और refresh किया, see this, ये कुछ ऐसा काम करता है, और जब आप इसको align center वगरा करोगे, तो ये बहुत अच्छा काम करेगा, आप चाहें तो इसका shorthand भी बना सकते हैं, मतलब कि आपको ये 3-4-4 line लिखने की कोई जरुवत नहीं है, हम इसको simply एक ही property के जरीए पूरा कर सकते हैं, जो कि है हमारे पास column rule, ठीक है, column rule के अंदर मैंने type किया 5 pixels, उसके बाद मैंने यहाँ पे लिखा solid, और उसके बाद मैंने लिख दिया यहाँ पे green, और इन 3 line की अब हमें कोई जर सेव किया, यहाँ पे आके refresh किया तो बड़े अराम से वह काम करेगा, अब आपके पास यहाँ पे बहुत अलग अलग options मिल जाते हैं, जैसे कि solid की जगपे आप चाहो, तो यहाँ पे double लिख सकते हो, तो मैंने यहाँ पे double लगा दिया, और save किया, यह अलरड़ी मैंने आपक properties में कराया हुआ है, तो यह कुछ वैसा काम करता है, और zoom करके रखता हूँ, बेटर समझ में आएगा आपको, अब double की जगपे हम चाहे हैं, तो dashed दे सकते हैं, तो मैंने dashed लिखा और save किया, और यहाँ पे refresh किया, similarly मैं फटा-फट सारे options आपको करके दिखाता हूँ, इतन को जो कराया था, अब सारा कुछ यहाँ पे apply करके देख लेना, ठीक है, तो हम कुछ यह सारी चीज़े भी apply कर सकते हैं, move करते हैं यहाँ पे अगली property की तरफ, जिसके लिए यहाँ पे हमें, column count जो है न, वो remove करना पड़ेगा, वो काम नहीं करेगा, कहने का मक्सद यह है कि column count के साथ अगला property काम नहीं करेगा, जो की है column width, तो मैंने यहाँ पे लिखा column width, ठीक है, अब देखिए यह जो width है न हमारा, यह div का है, जो पहले लगाया है मैंना, जो की यहाँ पे था, इसको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, यह इतना ही रहेगा, अब मैं column की width set कर रहा हू 150 pixels, तो इससे क्या होगा, 1500 pixels के according, उस particular div के width के अंदर, जितने columns बन सकते हैं, यह बना देगा, अगर मैं इसको 100 कर दूँगा, तो और बहुत सारे columns हमारे पास यहाँ पे बन जाएंगे, क्योंकि उसका width कम हो गया, ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इसको apply करते हैं, एक और ह काम करता हूँ, इसको मैं 200 pixels करके देखूँ, यह कैसा impact देता है मेरे पास, तो मैंने इसको save किया और refresh किया, ठीक है, पहले की तरह यह अच्छा लग रहा है, अब लगाता हूँ, मैं यहाँ पे column span, तो column span जो है वो directly काम नहीं करेगा, column span को currently मैं हटाता हूँ, और यह जो मैं यहाँ पे h2 tag लगा दिया और इसके अंदर लिख दिया मैंने column count tutorial और save किया, जब आप by default यह करके refresh करोगे तो क्या होगा, यह जो अपने content लिखा हुआ है, जो आपने heading दिया है, यह आपका particular column के अंदर चला जाएगा, जिससे आपका alignment खराब हो जाएगा, और मैं नहीं चा या तो आप all लगाओगे यहाँ पे या फिर आप none लगाओगे, none को लगाना ना लगाना एक ही बात है, ठीक है, फिर भी मैं आपको यहाँ पे none लगा करके दिखा देता हूँ कि इससे कुछ नहीं होने वाल है, तो मैंने यहाँ पे none लगा दिया और none लगाने के बाद simply यहाँ पे काम नहीं करेगा, इसको मुझे यहाँ से cut करना पड़ेगा, और मुझे इसको h2 tag के अंदर करना पड़ेगा, क्योंकि obviously वात है, मैं h2 के अंदर इसको apply करना चाहता हूँ, ठीक है, so यहाँ पे आके मैंने refresh किया, तो देख रहे हो आप यह ऊपर चला गया, आप क जो हमारा content है, title उसको बढ़ाया जाए, जैसे की by cyber warriors, और save करूँ, तो देखिए वो और थोड़ा सा width cover करेगा, अगर और content होगा, तो यहाँ तक जाएगा, तो कुछ इस तरीके से हम लोग column span को use करते हैं, ठीक है, मैं उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, आपको topic समझ में आ चुका होगा, अगर अच्छा लगा है तो like करें और comment करके अपना feedback जरूर दे, चैनल पर नहीं हो तो subscribe करें, bell icon को click करके all notification को on करें ताकि आपको latest videos की notification मिलती रहे, और एक बार जरूर प्रेली सक्षन में जाके देखे, css tutorial, javascript tutorial, game development, whatsapp की तरह chat application Google की तरह website और ही बहुत कुछ आपको देखने को मिलता है, मैं मिलता है आपसे अगली वीडियो में, thanks for watching guys